Hello friend, welcome to online free study. स्वागत है आप लोगों का Online free Study में। तो फ्रेंड, इस वीडियो हम देखने वाले हैं आपके RRB GROUP D और आपका NTPC CBT 2 के लिए मैथ के क्वेश्चन उनको देखने वाले हैं। और इससे पहले भी मैंने आपके लिए 8 वीडियोस डाल दिए, तो 8 क्लास जाकर आप देख सकते हैं। ओके, और उससे पहले आप लोग जो है डेली क्लासेस हमारी आती है, एक क्लास जो आती है हमारी सुबह सुबह, ओके, आपकी सुबह एक क्लास आती है नाइन ए एम पर। नाइन ए एम की क्लास जो मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया, नाइन ए एम से मैंने इसको एट फोर्टी फाइव की कर दिया है। ओके, एट फोर्टी फाइव पे क्लास कर दी है ए एम पर। और अभी जो क्लास आई है वो फाइव थर्टी वाली क्लास है, इसके बाद जो क्लास आएगी वो आएगी सिक्स थर्टी पर। ओके, सिक्स थर्टी या सिक्स थर्टी से थोड़ा दस पाँच मिनट आगे हो सकता है। ओके, तो ये क्लास जो है 3 क्लास आप लोगों के लिए रेगुलर चल रही है, इसकी पीडीएफ जो है आप telegram Group पर देख सकते हैं। telegram Group वीडियो के डिस्क्रिप्शन और यहाँ पर भी दिया हो तो इसको यहाँ कर आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिखा हुआ है, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, पहला क्वेश्चन आराम से पढ़ लीजिए। क्वेश्चन दिया है, एक ट्रेन 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 40 सेकंड में पार करती है तथा वही ट्रेन 600 मीटर लंबे पुल को 80 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल क्या है। आप अगर ऐसे क्वेश्चन को करना चाहते हैं तो बहुत ही सिंपल चीज़ है कि आपको पता है ट्रेन प्लस ट्रेन जो है किसको पार कर रही है, 200 मीटर जो भी है, जो भी चीज़ है उसको पार कर रही है। ओके, अगली बार में अगर हम बात करें तो ये कितने सेकंड में पार कर रही है, 40 सेकंड में पार कर रही है, याद रखेंगे। अगली बार की बात करें तो ट्रेन प्लस किसको पार करी भाई, 400 मीटर वाले जो है पुल को, ओके 600 मीटर वाले जो है पुल को पार कर रही है। ओके, तो ये कितने सेकंड में पार कर रही है भाई, 80 सेकंड में पार कर रही है। अब एक चीज़ मुझे बताइए, इन दोनों में जो डिफरेंस है वो कितने कितने का, कितने सेकंड का डिफरेंस है, ये आ गया आपका डिफरेंस जो है कितने का आएगा, ये आएगा आपको 40 सेकंड का। कितने का आएगा, 40 सेकंड का। याद रखें कि जो आपका प्लेटफॉर्म वाला टाइम और आपका कौन सा वाला पुल वाला टाइम है, उसका टाइम जो है डिफरेंस आ गया हमारे पास। अब ये तो किसका टाइम है, ये हमारे जो डिफरेंस आ रहा है, टाइम का डिफरेंस वो आ रहा है। अब हम यहाँ से निकाल सकते हैं कि डिस्टेंस वाला डिफरेंस जो है वो कितना आ रहा है। तो डिस्टेंस वाला डिफरेंस हमारे पास आ रहा है 400 मीटर का। कितना आ रहा है, 400 मीटर का। ओके, अब आपसे ये पूछा गया है ट्रेन की चाल क्या है, तो ट्रेन की चाल बहुत ही सिंपल है। तो ये ट्रेन की चाल आ गई 400 मीटर, मात्र ट्रेन जो है कितनी आ गई, 400 मीटर की आ गई। और ट्रेन 400 मीटर, 400 मीटर को चलने में या 400 मीटर को तय करने में 40 सेकंड का समय लगाती, तो आप स्पीड निकाल सकते हैं। स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन, ओके क्या होता है भैया, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो डिस्टेंस मैंने रख दी 400 मीटर, ओके टाइम मेरे पास है 40 सेकंड, तो आप इसको भी कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर इसको क्या कर लीजिए, इसको आप किसमें करना है, ओके इसको आपको आ, मतलब आ, कन्वर्ट करना है, मतलब आप जो है इसको ऑलरेडी सिंपल से इसको करेंगे तो यहाँ पर 10 आ जाएगा। ओके, अब आपको क्या करना है, इसको क्वेश्चन पूछा है किलोमीटर प्रति घंटे में, क्या किसमें करना है, किलोमीटर प्रति घंटे को। अब आप किलोमीटर प्रति घंटे में अगर कन्वर्ट करना है तो पंद्रह बटे ओके अठारह बटे अठारह बटे पाँच का आप जो है इंटू करेंगे, पाँच दूनी दस, ओके दो आ जाएगा, और अठारह दूनी छत्तीस। ओके, क्या आएगा ऑप्शन आएगा 36, option number B will be correct answer. क्या आएगा, 36 किलोमीटर प्रति घंटे में जो है जो है किसकी ट्रेन की जो है चाल होने वाली है। ओके, अगला क्वेश्चन दिया हो, A plus B plus C बराबर छः, A square plus B square plus C square, sorry यहाँ पर सी स्क्वायर है, ओके तो ये सी स्क्वायर बराबर जो दिया है वो दिया है आपको फोर्टीन, फिर A plus A cube plus B cube plus C cube बराबर दिया है थर्टी सिक्स। तो ए बी सी का मान क्या है? तो यहाँ पर हम जो है कंडीशन, एक कंडीशन जो है बिठा लेंगे तो हम यहाँ पर एक चीज़ देख सकते हैं। देखिए वे बात देखिए, आप नॉर्मली एक चीज़ देखें तो आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान करनी है कि हमें जहाँ पर जुगाड़ लगा सकते हैं। देखिए इसमें इस प्रकार अगर मैं जुगाड़ लगाऊँ तो A plus B plus C मुझे दिया हुआ है छः, ओके। अगर मैं यहाँ पर एक चीज़ लगा सकता हूँ, मैं ए बराबर दो एक रख सकता हूँ, बी बराबर दो रख सकता हूँ, सी बराबर तीन रख सकता हूँ। प्लस करूँगा तीनों को तो ये कितना आएगा मेरा छः आ जाएगा, ओके। इसी प्रकार ए का वन का स्क्वायर करूँगा, टू का स्क्वायर करूँगा तो चार हो जाएगा, इसका थ्री का स्क्वायर करूँगा तीन का नौ हो जाएगा, ओके। इसके मैं इसमें रख रहा हूँ भाई, इसमें ओके, इसको इसमें रख रहा हूँ ऑप्शन नंबर टू वाले में, तो मेरे पास कितना आएगा दस, ओके, चार चौदह। तो यानी कि मेरा जो स्टेटमेंट है वन ए बराबर वन, बी बराबर टू और सी बराबर थ्री, तो वो बिल्कुल सही है। तो हम रख देते ए बराबर वन, ओके, बी बराबर टू और सी बराबर हमारा कितना है थ्री, तो कितना हो गया हमारा छः आ गया, आंसर कितना है six is the correct answer. Option A B C ही तो पूछा था आपसे, तो ए बी सी पूछा है तो आपसे आंसर आ गया ए बी सी का आंसर। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्क्रीन पे क्या दिया हुआ है, यदि किसी संख्या को सात से भाग दिया जाता है तो शेष चार आता है, मतलब शेषफल जो है चार बचता है। उसी संख्या के वर्ग को एन ओके सात से भाग दिया जाए तो शेष क्या होगा। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को अगर आप जो बेसिक से करेंगे तो बिल्कुल आपको लगभग लगभग बीस से पच्चीस सेकंड लग जाएंगे। मैं इस क्वेश्चन को आप दस सेकंड में कर सकते हैं। कैसे, देखिए बेसिक से ही करेंगे, बेसिक से ही करेंगे लेकिन अलग तरीका रहेगा। कोई संख्या है, संख्या है मैं नहीं, मुझे नहीं पता, संख्या जो भी है मुझे नहीं पता, कोई भी संख्या मैंने मान ली एन संख्या है, एन संख्या को सात भाग सात से भाग देने में कितना बच रहा है, प्लस के चार बच रहे हैं, ओके। फिर उसने बोला है कोई एक संख्या है उसका वर्ग करने पर, संख्या हमने क्या मानी थी, एन मानी थी। अब एन का वर्ग करने पर यानी एन का मैं टू बार इंटू कर दूं भाई, टू इंटू कर दूं, कोई दिक्कत, एन को मैंने दो बार लिख दिया इस प्रकार से, तो एन को मैं दो बार लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत है क्या। और सात भी दो बार लिखा है तो सात को भी मैं क्या लिखता हूँ, एक बार लिख देता हूँ। क्या लिख देता हूँ भाई, सात को भी मैं एक बार लिख देता हूँ, इसको इंटू करके सात अपन में लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। तो एक बार एन से कितना आएगा, चार आएगा, एक बार एन से कितना शेषफल बचेगा, चार बचेगा। अगर दोनों ही नीचे इंटू लगाए तो यहाँ पर भी इंटू लग दीजिए, ऊपर भी इंटू आएगा, तो यानी कि चार चौक सोलह बटे कितना है, सात है, ओके। अब सात का भाग दीजिए आप, सात दूनी चौदह, ओके, कितना सात दूनी चौदह, सात, ओके, सात इक्कीस, चौदह में से आप दो बचाएंगे तो दो यहाँ पर शेषफल आएगा, कितना आएगा, दो शेषफल आएगा। ऑप्शन कहाँ पर है, option C will be correct answer. अब आप जब बिल्कुल बेसिक से करेंगे तो दिक्कत आएगा ही आएगा, ओके। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या है, अंकित मूल्य के बीस बटे इकतीस पर एक खिलौना बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है। खिलौने के अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात क्या है।
ये आपको बताना है। ओके, तो एक चीज़ मुझे बताइए, आपको जो सेलिंग प्राइस है, ओके, अगर हम बात करें किस चीज़ की कि सेलिंग प्राइस है वो क्या होगा, सेलिंग प्राइस जो है हमारा क्या होने वाला है, सेलिंग प्राइस होगा आपकी जो मार्क प्राइस है वो, और आपकी जो चीज़ है अंकित के मूल्य, अंकित मूल्य कितना है दिया हुआ आपको बीस बटा इकतीस जो है वो होगा। ओके, ये होगा, ठीक है। अब, अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको ध्यान देने वाली बात है, तो देखिए एक चीज़ और आपको याद रखना है, जैसे कि मान लीजिए आपको एक होता है कॉस्ट प्राइस सीपी होता है, एक होता है सेलिंग प्राइस और एक होता है मार्क प्राइस, ठीक है। ये चीज़ जो है आपको यहाँ पर आपको पता होनी चाहिए, मार्क प्राइस, ये चीज़ें तीन चीज़ें हमारे मेन रहती हैं प्रॉफिट लॉस में। आपका जो मार्क प्राइस दिया है वो थर्टी वन दिया है, जो नीचे दिया है वो मार्क प्राइस होता है, ध्यान रखेंगे। ओके, मार्क प्राइस जो है थर्टी वन। अच्छा, ये कैसे पता पड़ेगा कि मार्क प्राइस कितना आ गया, पहले मैं बता देता हूँ आपको। ओके, तो ये मैं आपको एक मिनट बता देता हूँ आपको। इस आ, मार्क प्राइस को आप कहाँ पर ले जाएं, ऐसे ले जाएं एमपी, और इसको मैं मिटा देता हूँ तो आपको पता चल गया। देखिए जो आपका सेलिंग प्राइस है वो कितना है, ट्वेंटी है, और मार्क प्राइस है वो थर्टी वन है। ये समझ में आ गया अब यहाँ से। हाँ, अब देखेंगे सेलिंग प्राइस कितना आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है। अब मुझे बताइए कॉस्ट प्राइस कितना होगा, कॉस्ट प्राइस कितना होगा। कॉस्ट प्राइस आपको दिया हुआ है क्योंकि खिलौने बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है, किसी भी चीज़ में बीस प्रतिशत की हानि होती है, यानी कि सेलिंग में हमें कितनी हो रही है, सेलिंग में हो रहा है हमें माइनस हो रहा है, सेलिंग में बीस प्रतिशत की हानि हो रही है, कितनी हो रही है, बीस प्रतिशत की हानि हो रही है। ओके, <clears throat> अगर हानि हो रही है तो यहाँ पर बीस प्रतिशत की हानि हो रही है, यानी कि आपको क्या करना पड़ेगा, उल्टा जाना है। क्या जाना, उल्टा जाना है, लॉस, इसमें लॉस हो रहा है तो बीस पाँच, बीस प्रतिशत आपको इसमें बढ़ाना पड़ेगा, इसका बीस प्रतिशत बढ़ाना पड़ेगा, तो बीस प्रतिशत कितना होगा, पाँच होगा, बीस का कितना होगा, पाँच होगा, तो ये पच्चीस होगा, यानी कॉस्ट प्राइस कितनी हो रही है, पच्चीस आपको कॉस्ट प्राइस मिल रही है। आपसे पूछ रहा है क्या है इसका, ओके, आपसे पूछ रहा है अंकित मूल्य और क्रय मूल्य में अनुपात क्या है। अंकित मूल्य ये हो गया और क्रय मूल्य ये हो गया, इसमें अनुपात कितना है, पच्चीस और इकतीस का है, यही आपका अनुपात है। ऑप्शन क्या आने वाला है, ऑप्शन आएगा पच्चीस इकतीस। ऑप्शन क्या दिया है आपको, पच्चीस और इकतीस। ओके, पच्चीस और इकतीस दिया है, इकतीस भाई ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ पर ऑप्शन यही कर लीजिए, इकतीस ऑप्शन आएगा, ये वाला option B will be correct answer, क्योंकि यहाँ पर शायद हो सकता है छूट गया, कोई दिक्कत नहीं, एक तो आगे करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन जो दिया है वो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा मुझे यहाँ पर जो है फॉर्मेट नहीं मिल रहा था, ओके, तो उसको बना नहीं पा रहा था। मैं आपको ये क्वेश्चन फिर से बना के बता देता हूँ। ये क्वेश्चन इस प्रकार से लिखा हुआ कुछ, ओके, वन फिफ्टी सिक्स, ओके, फिर अंडर रूट में ये लिखा हुआ है वन फिफ्टी सिक्स, ओके, फिर से अंडर रूट में ये लिखा हुआ है इस प्रकार से, फिर से वन फिफ्टी सिक्स, ओके, और डट डट डस और आपका अनंत तक जा रहा है, ओके, ये सभी इतने आगे तक हैं। तो आपको ये बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा, ओके। तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल क्वेश्चन ये हो जाएगा, अगर देखिए देखा जाए आपको करना क्या है, जो भी आपको संख्याएं दी, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको बहुत सिंपल से एक ट्रिक लगानी है। जो भी संख्या दी है आपको, जैसे 156 दिया है और आपको 157 या आगे अनंत तक दिया है, ओके, अनफिनाइट तक दिया है, तो करना ऐसा है कि आपको ऐसे दो फैक्टर लेने हैं, इसी चीज़ के फैक्टर कर लेने हैं। और फैक्टर कर, करना कैसे है कि इसका जो अंतर होगा फैक्टर के वो कैसे होने चाहिए, वो होना चाहिए अंतर इसमें, मतलब इन दोनों का फैक्टर का अंतर कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए, डिफरेंस कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए।
अगर आपका प्लस दिया है बीच में, क्या दिया है, प्लस दिया है, तो हमारा आंसर आएगा थर्टीन। ओके, प्लस दिया है तो आपका आंसर आएगा थर्टीन। और अगर आपको माइनस दिया होता तो आपका आता ट्वेल्व, क्या आता ट्वेल्व। तो हमें क्या दिया है, प्लस दिया है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, थर्टीन आएगा। ऑप्शन आएगा C is the correct answer. क्या आएगा, C is the correct answer. इससे सिंपल और क्या हो सकता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन कर दिया। अगला क्वेश्चन करेंगे, ये रहा आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, पचास लीटर शराब और पानी के मिश्रण में साठ प्रतिशत शराब है, इस मिश्रण में कितनी शराब और मिलाई जाए ताकि नए मिश्रण में पचहत्तर प्रतिशत शराब हो जाए। ओके, तो देखिए यहाँ पर आपको एक साइड दी है, देखिए फिफ्टी लीटर हमारे पास टोटल कितना है, हमारे पास फिफ्टी लीटर है, कितना है टोटल हमारे पास फिफ्टी लीटर है। ओके, अब इस फिफ्टी लीटर में एक साइड शराब है, एक साइड क्या है आपके, ये एक साइड शराब है, एक साइड आपका पानी है। ओके, अब एक चीज़ और आप मुझे बताइए कि आपसे ये बोला है कि सिक्सटी परसेंट जो है, आपको क्या पूछा है, सिक्सटी परसेंट जो है इसमें, ओके, मिश्रण जो है क्या, शराब का मिश्रण कितना, सिक्सटी परसेंट, यानी कि सिक्सटी परसेंट की वैल्यू कितनी है आपकी शराब की है। तो पचास का सिक्सटी परसेंट हम निकालेंगे तो ये तीस लीटर आएगा, कितना आएगा, तीस लीटर। यानी कि हमें पता पड़ गया कि शराब कितनी है, तीस लीटर है। ओके, तो पानी कितना होगा, बीस लीटर होगा, ये क्योंकि पचास लीटर टोटल हमारा है। ओके, अब एक चीज़ मुझे ये और बताइए कि अगर उसने बोला है कि शराब जो है पचहत्तर प्रतिशत हो जाए, मतलब शराब जो है कितना हो जाए हमारा पचहत्तर प्रतिशत हो जाए, तो पानी कितना बचेगा, पच्चीस परसेंट बचेगा, बनेगा नहीं बचेगा। तो इससे इसको काटेंगे, इससे इससे काटेंगे, एक आएगा, ये तीन आएगा, यानी कि अनुपात कितना होगा, एक अनुपात तीन होगा। कितना होगा, एक अनुपात तीन बटा होगा। कितने बटा होगा भाई, एक अनुपात तीन में, यानी कि जो बीस की वैल्यू है वो कितना, एक है। बीस की वैल्यू कितनी, एक है, यानी कि ये बीस गुना है, कितना है, बीस गुना है। तो इसी को भी मैं क्या करूंगा, इस तीन को भी मैं क्या करूंगा, बीस गुना करूंगा। क्या करूंगा, बीस गुना करूंगा। जब मैं इसको तीस को बीस गुना करूंगा तो कितना होगा, साठ आएगा मेरा। यानी कि यहाँ पर मैं आपसे पूछा गया कितनी शराब और मिलाई जाए, तो शराब मैं कितनी मिलाऊंगा, तीस लीटर और मिलाऊंगा मैं। तीस लीटर मेरे पास थी और तीस और मिला दी तो साठ हो गई, तो मैं कितनी मिलाऊंगा, तीस लीटर और शराब मैं इसमें मिलाऊंगा, तो मेरा जो मिश्रण में जो शराब की मात्रा है वो सेवेंटी फाइव परसेंट बढ़ जाएगी। ऑप्शन क्या आने वाला, option B will be correct answer. अगला क्वेश्चन करेंगे, ये आप लोगों के लिए कमेंट करेंगे। क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा दिया है, इसका आंसर कमेंट करना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। याद रखें किसी भी वैल्यू पर आपको कितना दिया है, आपको सिक्स दिया हुआ है, क्या दिया, सिक्स दिया है, तो सिक्स जीरो जीरो में आप चार का भाग लाएंगे तो कितना आएगा, आप कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप एक चीज़ देखेंगे तो सौ, अगर हंड्रेड का जो है कोई भी किसी भी चीज़ में जो है हंड्रेड की जो है क्या लगा हुआ है, घात लगी है, दस की लगी है, सौ की लगी है, हज़ार की लगी है, तो उसका जो डिजिट है यानी कि यूनिट डिजिट है वो वही आएगा जो सबसे पहला वाला डिजिट है। ओके, अब पाँच वाले की अगर बात करें, पाँच पे हमारे कित-, कितना लगा है, पाँच पे अगर आप कितनी भी आप पावर लगा लें वो पाँच ही देगा, लास्ट में क्या देगा, यूनिट डिजिट पाँच ही देगा। ओके, और वन पे कितनी भी यूनिट डिजिट लगा लें वो आपका लास्ट में यूनिट डिजिट वन ही देगा। ओके, बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। और जीरो में अगर आप कितनी भी जो मतलब पावर लगा लें तो जीरो देगा। जी बिल्कुल क्वेश्चन सिंपल था। ओके, छः और कितना होगा, ग्यारह और एक दो बारह, यानी बारह हो गया, यानी कि हमारा जो है यूनिट डिजिट कितना आ गया, दो आ गया। ऑप्शन कहाँ पर है, option A is the correct answer. बहुत सिंपल क्वेश्चन थे।
अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, दो पाइप ए और बी एक टंकी को 16 घंटे और 20 घंटे में भर सकते हैं। पाइप ए से शुरुआत करते हुए एकांत रूप से प्रत्येक एक घंटे के लिए खोला जाता है, कितने घंटे में टंकी भर जाएगी। अब ये क्वेश्चन जो है बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आएगा, लेकिन मैं बता देता हूँ इसको समझने का बहुत तरीका है, बहुत ही सिंपल तरीका है। पूछी बोल रही रहा है ए दो पाइप है ए और बी, ओके, एक जो है सोलह घंटे में टंकी को भरता है, बी बीस घंटे में भरता है। अब ये बोल रहा है हमने शुरुआत करी ए से, ए को एक घंटे चलाते हैं फिर बंद कर देते हैं, फिर बी को चलाते हैं एक घंटे फिर बंद कर देते हैं, बी को फिर ए को चलाते हैं, मतलब अल्टरनेट वाला है। क्या है, अल्टरनेट वाला केस है भाई, तो अल्टरनेट वाला केस देख लेते हैं। ओके, तो ए जो है सोलह घंटे में, बी जो है यहाँ पर बीस घंटे में। ओके, तो इसका जो एलसीएम लेंगे वो कितना आने वाला है, वो आएगा अस्सी। ओके, सोलह पंजे कितने होते हैं, अस्सी होते हैं, ठीक है, बीस चौक अस्सी, यानी कि ए पाँच घंटे में, बी जो है चार घंटे में बढ़ता है। अगर हम संयुक्त करते हैं ए प्लस बी को, दोनों को अगर एक साथ रखते हैं तो हमें पता चलेगा कि दो घंटे चलेंगे। कितने चलेंगे, दो घंटे चलेंगे। कितने चलेंगे, दो घंटे ही चलेंगे, यानी दो घंटे काम करेंगे। दो घंटे में कितना काम कर रहे हैं, नौ काम कर रहे हैं। हमें काम कितना कराना है, टोटल अस्सी काम कराना है। तो आप एक काम कर सकते हैं, अस्सी में आप नौ का भाग दे दीजिए, कितने बार जा रहा है उतना जो है आप इसमें इंटू कर दीजिए। नौ आठ बहत्तर, कितना, नौ आठ बहत्तर। तो हम आठ का इंटू इसमें करेंगे, आठ का इंटू इसमें करेंगे, आठ दूनी कितना हो गया, सोलह हो गया। ओके, आठ ना बहत्तर ये हो गया, कितना हो गया, बहत्तर ये हो गया। ओके, तो यहाँ से हम क्या है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। ओके, ये इस चीज़ को आप समझ लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, जितने स्टूडेंट को नहीं आता हो कि हमें कहाँ तक बढ़ना है, तो आप इसको जो भी आपकी वैल्यू है लीटर है उसको आप ओके टोटल लीटर में आप बदल दीजिए। ओके, तो ये हो गया। आप देखेंगे सोलह घंटे तो हमारा हो गया, आपका ए वाले ने काम कर लिया, बी वाले ने, अब दोबारा से कौन करेगा, ए काम करेगा। तो ए काम कितना करेगा, पाँच लीटर का काम करेगा, एक घंटे में एक घंटा और काम करेगा, यानी सत्रह घंटे हो गए। ओके, तो कितना लीटर प्लस करेंगे, तो इसमें पाँच लीटर प्लस हो जाएगा, तो कितना सत्तर हो जाएगा, कितना सत्तर हो जाएगा। अब सत्तर के बाद में बारी किसकी है, बी की बारी है। बी कितना भरेगा, चार, लेकिन हमें भरना कितना है, मात्र तीन भरना है। कितना भरना है, मात्र तीन भरना है। तो तीन भरना है तो हम सत्रह घंटे तो हमने काम कर ही लिया है, तीन और भरना है, और आपका ए बी की एफिशिएंसी कितनी है, चार है, कितनी चार है, तो आपका कितना आंसर आ गया, आपका गया सत्रह सही तीन बटे चार। ऑप्शन कहाँ पर दिया, ऑप्शन दिया है B is the correct answer. Okay, चले अगला क्वेश्चन करने वाले, ये रहा आप लोगों के लिए क्वेश्चन। क्वेश्चन दिया हुआ देखिएगा, साधारण ब्याज की दर से छः सौ पचहत्तर का चार वर्षों में मिश्र धन आठ सौ सैंतीस, कितना आठ सौ सैंतीस हो जाता है। ओके, आ, यदि ब्याज की दर दो प्रतिशत घटा दी जाए तो वह राशि क्या होगी। कई सारे स्टूडेंट जो होंगे इस क्वेश्चन को बहुत सिंपल समझेंगे, ये सोचेंगे बहुत आसानी से ये क्वेश्चन हो जाएगा, लेकिन आप लोगों के लिए एक चीज़ बता दूं कि ये क्वेश्चन जो है इतना ही टफ है जितना आप एग्जाम में सीजीएल लेवल का क्वेश्चन है। लेकिन फिर भी बता दूं ये आरआरबी के एग्जाम में भी आया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि एनटीपीसी का ही क्वेश्चन है। ओके, तो यहाँ पर क्वेश्चन है, क्या पूछा है देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। तो आप लोग क्या करेंगे, बहुत सारे लोग क्या करेंगे, ये चार वर्षों का क्या निकालेंगे आप, मिश्रधन जो हमको दिया हुआ है, फिर आप इसका जो क्या, आप इसका साधारण ब्याज निकालेंगे, फिर इसका मिश्रधन निकालेंगे, फिर रेट निकालेंगे। तो ये सारी चीज़ें आप करेंगे। इससे अच्छा है आपको करना क्या है, तो हमें प्रिंसिपल कितना दिया है, देखिए आराम से देखते जाइएगा। प्रिंसिपल हमें मूलधन कितना दिया है, चार सौ पचहत्तर रुपये दिया हुआ है, ये हमें दिया हुआ है छः सौ पचहत्तर रुपये। ओके, अच्छा हमें चार वर्ष की बात दिया, यानी चार वर्ष का जो हमें क्या दिया है, मिश्रधन दिया है, यानी कि अमाउंट हमें कितना दिया है चार वर्ष का, चार वर्ष का जो अमाउंट दिया है वो तीन सौ सॉरी आठ सौ सैंतीस रुपये दिया है। ये दो चीज़ हमें करेक्ट दी हुई है। और आपको एक और चीज़ दी है कि आपको जो आपको ओके मतलब हमको क्या दिया है, दो प्रतिशत, ओके दो प्रतिशत की दर से चार वर्षों में मिश्रधन, चार वर्षों में ब्याज जो है कितना मिल रहा है। ओके, एक चीज़ आपको ये कर लेनी है कि इस क्वेश्चन करने में बहुत सीधे कि मैं ये बताऊँ, क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि बहुत टफ है, तो आपको एक काम कर लेना है कि बहुत ही सिंपल से कि आपको चार वर्षों में दो प्रतिशत दो प्रतिशत की दर से जो छः सौ पचहत्तर रुपये हैं आपका मूलधन से, वो कितना रुपये आपको मिल रहा है, तो आप क्या कर लेंगे, उसको आप घटा लेंगे। अगर आपको इंटरेस्ट, आप देखिए क्या कर लेते हैं, आप देखो इस, इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। आपको दो प्रतिशत की वार्षिक दर से, ठीक है, आपको जो है चार वर्षों में छः सौ पचहत्तर रुपये से कितना ब्याज मिल रहा है वो आप कर लेंगे, कितना ब्याज आपको मिल रहा है वो कर देंगे। जब ये ब्याज आ जाएगा तो आपको क्या क्या करना होगा, आपको जब ब्याज आ जाए तो आप इसमें से घटा देंगे, इसमें से आठ सौ सैंतीस में से। क्यों घटाएंगे, क्योंकि ये चार वर्षों बाद मिश्रधन हो गया है और आपसे बोला है कि दो प्रतिशत अगर कम होती, रेट अगर दो प्रतिशत कम होती तो कितना रुपये आपको राशि क्या होती, ओके वह राशि क्या होती तो अगर आपको यहाँ से दो प्रतिशत कम कर दिया जाता, ओके ये दो प्रतिशत कम कर दिया था ब्याज की दर, तो हम क्या करेंगे, ब्याज की दर ही तो निकाल लेंगे। ब्याज की दर मतलब कितना रुपये हमें कम मिलता वही निकाल लेंगे और आठ सौ सैंतीस में से घटा देंगे। सिंपल तरीका है। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कुछ नहीं करना आपको, देखिए आप यहाँ से कर दिए पच्चीस, ओके पच्चीस दूनी पचास, ओके पच्चीस दूनी पचास और यहाँ पर कितना बचा, ओके सत्रह बचा, पच्चीस सत्ते पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर और पच्चीस चौक सौ यहाँ पर हो ही गया, चार से चार को काट देंगे, ओके सत्ताईस और दो को इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा चौवन आएगा, सत्ताईस इंटू टू को करेंगे तो कितना आएगा चौवन आ जाएगा, ओके कितना आ गया फोर्टी फोर आ गया। अब हमें पता पड़ेगा कि दो साल दो दो रुपये से यानी दो, दो प्रतिशत वार्षिक दर से या दो प्रतिशत की दर से या रेट से हम जो है इंटरेस्ट हमें कितना मिलता, चौवन मिलता, कितना मिलता चौवन मिलता, वही चार साल में कितना मिलता चार साल में। हम क्या करेंगे आठ सौ सैंतीस में से ओके चौवन रुपये को घटा लेंगे, कितने घटा लेंगे चौवन रुपये घटा लेंगे तो हमारा कितना आएगा, हमारा आएगा तीन आएगा, ओके यहाँ पर तेरह में से पाँच गए तो आपका आपके कितना अच्छा आठ और आठ सौ, ओके आठ सौ सैंतीस, तो आठ सौ तिरासी रुपये बचे, सैंतीस नहीं आठ सौ तिरासी रुपये हमारे पास बचे। तो यही आपको आंसर है। क्या है भाई आपका आंसर होगा ऑप्शन कहाँ पर, option number D will be correct answer. क्या होगा, D will be correct answer. Okay चलिए अगला क्वेश्चन क्या दिया, यदि किसी त्रिभुज त्रिभुज, यदि त्रिभुज के कोण पाँच, चार और तीन के अनुपात में है तो सबसे बड़ा कोण का पूरक यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का मान बताना है। तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होता क्या है। क्या आपको ये पता होना चाहिए कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होता क्या। अगर आपको ये नहीं पता तो दिक्कत आएगी। ओके, पूरक कोण कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होता क्या है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होते हैं दो एंगलों को मिलाकर बनता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का जो मान होता है वो होता है नब्बे डिग्री। यानी कि अगर मैं बात करूं ए वाला एंगल और बी वाला एंगल, दोनों का जो मान होगा वो होगा नाइन्टी डिग्री। कितना होगा? Ninety degree. अब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल से समझिए। अब देखिए एक चीज़ मुझे बताइए, पाँच अनुपात चार अनुपात तीन अनुपात दिया है, ओके, और त्रिभुज में तीनों कोण, तीनों जो कोण होते हैं यानी पाँच प्लस चार प्लस तीन, इन तीनों भुजाओं का योग जो होता है, कोण होते हैं उनका थोड़ी भुजाएं कोणों का योग जो है एक सौ अस्सी होता है। नौ और तीन कितने हो गए, नौ और तीन भाई कितने हो गए यहाँ पर बारह, बारह से काट दिए इसको, बारह एकम बारह, ओके, एक बार कटेगा कितना बचेगा भाई, छः छः कटेगा, ओके, बारह पंजे साठ, यानी कि एक, आ, एक की वैल्यू पंद्रह डिग्री के बराबर आ गई। अब होता क्या क्वेश्चन है आपसे पूछा सबसे बड़े कोण का, सबसे बड़े कोण का, सबसे बड़े कोण कौन है भाई, पाँच है, कौन सा है, पाँच है, तो पाँच इंटू आप कर दीजिए इसमें, ओके, तो पचम पच्चीस, पाँच आ गया, पाँच, ओके, दो और सात, यानी पचहत्तर हो गया। अब आप इस पचहत्तर को नाइन्टी में से घटा दीजिए, आपका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल आ जाएगा, ओके, क्या घटा देंगे इसमें, घटा देंगे तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कितना आएगा, पंद्रह आ जाएगा, ऑप्शन आएगा fifteen is the correct answer, option one is the correct answer, one is the correct answer, okay. चलिए अगला क्वेश्चन है, एक सौ पचास से कम छः के सभी धनात्मक गुणांकों का योग ज्ञात करना है। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है देखा जाए, लेकिन आप जो है कंफ्यूज बहुत होते हो। अगर हम बात करें एक सौ पचास तक तो हमें जाना नहीं है, ओके, हमें क्या करना है, पहले हम लिख लेते हैं छः होगा एक तो गुणांक, ओके, बारह होगा, छः तीन अठारह होगा, और ऐसे ही आगे चलते चले चले आएंगे, ओके। और आप क्या करेंगे, छः सौ, ओके, डेढ़ सौ में आप छः का भाग करके देख लीजिए तो कितनी बार जा रहा है, एक सौ चवालीस बार जा रहा है, ओके, एक सौ चवालीस आ रहा है। तो यहाँ पे जो लास्ट वाली संख्या जो होगी वो एक सौ चवालीस होगी। कितनी होगी लास्ट वाली संख्या होगी, एक सौ चवालीस होगी। अब या तो इसको ये ए पी से कर लीजिए, आप ए पी से नहीं कर पाए तो एक काम कर सकते हैं, छः को यहाँ पर बाहर निकाला, यहाँ पर बचा वन, यहाँ पर बचा टू, यहाँ पर बचा थ्री, ओके। तो प्राकृत संख्याओं का जो सम होता है, ओके, और यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा ट्वेंटी फोर, ओके। जो प्राकृत संख्या, प्राकृत, अ, संख्याओं का जो सम होता है वो कैसे निकालेंगे, प्राकृत संख्याओं का सम जो होता है वो एन और n plus one upon two, okay, ये होता है, आपको ये पता होगा, बहुत सिंपल है। तो एन क्या है यहाँ पर, तो एन जो होगा वो होगा ट्वेंटी, एन जो होगा लास्ट वाली संख्या होगी, ये क्या होगा, एन जो होगा ट्वेंटी फोर होगा, ट्वेंटी फोर, ओके, आपका इंटू ट्वेंटी फाइव अपॉन में टू, तो टू इससे काट दिया भाई, कितना होगा ट्वेंटी थ्री, कितना होगा आपका होगा, ओके सॉरी एक और चीज़ याद रखेंगे, हाँ यहाँ पर कितना है ट्वेंटी, ओके एक और चीज़, हाँ एक और चीज़ आपको याद रखना है कि बाहर हमारे सिक्स भी दिया हुआ है, कितना दिया है सिक्स भी बाहर दिया है, तो हम एक काम करेंगे सिक्स को ही काट देंगे। क्या करेंगे हम सिक्स को काट देंगे भाई, ओके हम क्या करेंगे एक सिक्स को काट देते हैं ना, क्या दिक्कत है, ओके हम इस सिक्स को काट दें, सिक्स यहाँ पर दिया हुआ तो सिक्स को टू से काट दे थ्री से आ जाएगा, तो twenty four into twenty five into three, okay ये कर देते हैं और इसको इंटू कर देते हैं, पचहत्तर हो गया, पचहत्तर और यहाँ पर हो गया, ओके ये हो गया, सॉरी बहत्तर कर देते हैं, बहत्तर इंटू पच्चीस कर देते हैं, बहत्तर इंटू पच्चीस करेंगे तो कितना आएगा आपका अठारह सौ आंसर आएगा, कितना आएगा एट डबल जीरो, ओके अठारह सौ ऑप्शन आएगा, एट डबल जीरो ऑप्शन क्या है, option number B will be correct answer, okay चलिए अगला क्वेश्चन दिया है ओके अठहत्तर डिग्री छत्तीस मिनट, ओके अच्छा आपको ये चीज़ बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता होगा, इसको तो आप अठहत्तर डिग्री बोल देते हो, लेकिन किसी पर भी अगर ऐसा लगा हुआ ऐसा तो उसको बोलते हैं क्या मिनट, अगर एक लगा है तो मिनट, अगर दो लगे तो उसको सेकंड बोलेंगे, है ना। तो अभी हमें क्या लिखा है अठहत्तर डिग्री छत्तीस सेकंड का अनुपूरक यानी सप्लीमेंट्री एंगल क्या है। अब सप्लीमेंट्री एंगल क्या होता है, कोई भी दो एंगल हैं ए क्यू और क्यू वन, ओके उनका जो योग होना चाहिए वो एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए। सप्लीमेंट्री में कितना होना चाहिए क्यू प्लस क्यू, ओके यहाँ पर क्यू वन और क्यू टू का जो एंगल, ओके जो होना चाहिए एंगल का वो नाइन्टी डिग्री होना चाहिए। ये कॉम्प्लीमेंट्री है और ये सप्लीमेंट्री है, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया आप लोगों के लिए, ओके। तो यहाँ पर आपको एक डिग्री बराबर पता होना चाहिए, एक डिग्री बराबर कितना होता है, एक डिग्री बराबर साठ मिनट होता है, कितना होता है साठ मिनट होता है, ये हमें पता है, ओके ये पता होना चाहिए, ये साठ मिनट होता है। अब एक सौ अस्सी को आप डिवाइड कर लीजिए, एक सौ अस्सी को आप डिवाइड करना है, कितने को हमें डिवाइड करना है, एक सौ अस्सी को हमें क्या करना है, यहाँ पर जो है हमें एक सौ अस्सी को डिवाइड कर लेना है, ओके अलग तरीके से जिस पर जिस प्रकार से आपको करने की मैं आपको आराम आराम से करते जाता हूँ। तो त्रिभुज का जो कोणों का योग हुआ उसी के प्रकार से करेंगे। एक सौ अस्सी को हम कैसे लिख सकते हैं, एक सौ अस्सी को मैं लिख सकता हूँ वन सेवेंटी नाइन, कितना लिखता हूँ one seventy nine plus one degree लिख सकता हूँ, वन डिग्री लिख सकता हूँ भाई। इसका माइनस करेंगे सेवेंटी एट डिग्री में से छत्तीस सेकेंड, ओके छत्तीस सेकेंड। अच्छा सेवेंटी एट में से आप ये माइनस करेंगे, वन सेवेंटी नाइन में सेवेंटी एट माइनस करेंगे तो कितना आएगा आपका, यहाँ पर माइनस करिए तो कितना आएगा भाई वन, ओके यहाँ पर वन आएगा, फिर जीरो आएगा, वन आएगा, ओके। और आप जो है इस एक डिग्री का मतलब कितना, एक डिग्री का मतलब हो गया साठ मिनट, ओके साठ मिनट में छत्तीस सेकंड घटाएंगे, साठ मिनट ओके साठ मिनट में छत्तीस घटाएंगे, छत्तीस सेकंड छत्तीस जो भी घटाएंगे, जो जहाँ पर ओके प्लस का निशान नहीं आएगा भाई, ओके यहाँ पर तो आप घटाएंगे तो कितना आएगा छत्तीस मिनट जो है वो घटाएंगे तो कितना आएगा भाई, आप घटाएंगे यहाँ पर कितना आएगा आपका आएगा, ओके ये आएगा चार और यहाँ पर आएगा चौ ओके दो, तो यानी कि आपका कितना आंसर आ गया एक सौ एक डिग्री चौबीस मिनट, एक सौ एक डिग्री चौबीस मिनट आपका आंसर आएगा, ऑप्शन आ गया, ऑप्शन नहीं दिया था कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन करेंगे, चलिए क्वेश्चन दिया हुआ एन एक पूर्ण संख्या है, उसे जब चार से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन आता है, तदनुसार दो टू एन प्लस वन को आठ से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। कमेंट करेंगे इस क्वेश्चन का। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन स्क्रीन पर है, जैसे क्वेश्चन बोल रहा है वैसा करते जाएंगे। क्वेश्चन बोल रहा है कोई संख्या है, संख्या मैं मान लेता हूँ, संख्या को एन के एन संख्या है, ओके, मैंने बोला कोई एन संख्या है, ओके, उसमें शेषफल बच रहा है चार, क्या बच रहा है, ओके, क्या बच रहा है उसको, शेषफल बच रहा है। अब ये चार से विभाजित करने पर उसमें शेषफल कितना बच रहा है, चार, तो मैं चार, ओके सॉरी चार से विभाजित करने पर चार बच रहा है, ओके, तो एक संख्या तीन, अच्छा तीन, शेषफल तीन बचता है। अच्छा कोई संख्या है, एक संख्या को चार से विभाजित, चार से विभाजित करेंगे तो देखिए चार से विभाजित मैं करूंगा किसी संख्या को तो चार से विभाजित होगा और एन संख्या बचेगी, क्या बचेगी मेरे पास, एन संख्या बचेगी। तो संख्या मैंने मान ली फोर एन प्लस थ्री, मैंने संख्या को मान लिया क्योंकि शेषफल मेरा कितना बचा है, तीन बच रहा है। उसी संख्या को मैं क्या करता हूँ, उसी संख्या को मैं क्या कर रहा हूँ, उसी संख्या को उसने बोला है, उसी संख्या को मैं टू एन प्लस वन से क्या करें, को अगर भाग दे आठ से, अगर इसको कर दें, मैं अगर two n, okay two n plus one, okay plus one मतलब ये वाला वन, अब इसमें टू एन मतलब फोर एन में मैं क्या करता हूँ, इसमें अगर टू का इंटू करूँगा कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ये आठ एन हो गया। तीन में टू का इंटू करूँगा तो सिक्स हो जाएगा, प्लस वन तो बोल ही रहा है तो प्लस वन मैंने कर दिया, और इसका भाग किससे करना, आठ से करना है, किससे करना मुझे भाग आठ से करना है। तो ये मेरी संख्या बन गई जो मुझे बोला गया है, ठीक है। तो उसने बोला है कि विभाजित करें तो शेषफल क्या आएगा, अगर आठ एन तो हमें हमने कर ही लिया है, इसका हो गया सेवन हो गया, ये हो गया आठ, ओके। अब एक चीज़ देखेंगे कि हम आठ एन को आठ एन से काट देंगे और यहाँ पर संख्या है वो कट जाएगी, यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा। तुम्हारा जो आंसर आएगा वो शेषफल आएगा, वो सात बचेगा। ऑप्शन कहाँ है, C, okay, A option will be correct answer. क्या आएगा, शेष बचेगा सात, ओके। अगला क्वेश्चन दिया हुआ, इस क्वेश्चन को आराम से पढ़ेंगे, बहुत अच्छा बहुत प्यारा सा क्वेश्चन दिया हुआ है। ताजे फलों में छियासठ प्रतिशत पानी है तथा सूखा, ओके जी फल लिखा है, सूखे फलों में क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या दिया है, सूखे फलों के सूखे फल जो है पंद्रह प्रतिशत हैं, तो अस्सी किलो ताजे फलों में कितने किलोग्राम सूखे फल निकाले जा सकते हैं। देखिए क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि क्वेश्चन आपको, ओके आपको ताज़े फल दिए, ओके ताज़े फल दिए हैं, ताज़े फल जो भी हैं उनमें छियासठ प्रतिशत, कितने, छियासठ प्रतिशत क्या है उसमें जो है पानी है, ओके क्या है, पानी है, ओके। बाकी छियासठ प्रतिशत के बाद में अगर बात करें और जो सूखे हैं यानी कि पल्प है, क्या होता है कि जो फ्रूट होता है इसमें एक तो पानी होता है और एक होता है पल्प, ओके पल्प होता है, पल्प मतलब आपका जो गूदा होता है वो गूदा होता है, ओके। तो ये आपसे बोला गया उसमें पानी और पल्प है, ओके। अगर हम बात करें फ्रूट्स की बात करें, ओके फ्रूट्स की हम बात करें तो फ्रूट्स में होगा क्या, पल्प होगा, ओके, और प्लस क्या होगा, वाटर होगा, ठीक है।
और अगर हम फ्रेश, अगर हम फ्रेश फ्रूट की बात करें, किसकी बात करें, फ्रेश फ्रूट की बात करें, तो उसमें होगा क्या, फ्रेश फ्रूट में अगर हम बात करें, उसने बोला क्या, जो जो बोला है उसमें एक तो चौंतीस प्रतिशत क्या होगा, इसको घटा दें, ये चौंतीस प्रतिशत क्या होगा, इसको घटा दें छियासठ में, चौंतीस प्रतिशत जो है फ्रूट्स होगा, पानी की जगह क्या होगा, फ्रूट्स, ओके, और यहाँ पर पल्प होगा, क्या होगा, फ्रूट्स और यहाँ पर पल्प, ओके, पल्प बोल सकते हैं, फ्रूट्स यहाँ पर पल्प बोल सकते हैं, पल्प लिख दिया मैंने, ओके। अगर हम ड्राई फ्रूट्स की बात करें, ड्राई फ्रूट्स की जो होगा उसमें क्या होगा, उसमें एक तो क्या होगा, ड्राई फ्रूट्स में क्या होगा, ड्राई फ्रूट्स होंगे, ओके, ड्राई फ्रूट या फ्रूट्स होगा, हम फ्रूट्स लिख देते हैं। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एट्टी फाइव परसेंट क्या होगा, जो है ओके, क्या होगा, पल्प होगा, ठीक है। और यहाँ पर हम एक चीज़ देख सकते हैं, इसको हम क्या कर सकते हैं, हम इन दोनों की संख्याएं कैसी होंगी, बराबर बराबर होंगी, यानी कि हम ऐसा कर सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिए मैं ऐसे लिख देता हूँ इसको, फ्रूट के इंटू आपका चौंतीस परसेंट जो भी आपका आया था, जो पल्प आया था वो वो किसके बराबर होगा, ड्राई फ्रूट के, ओके, एट्टी फाइव परसेंट पल्प के बराबर होगा, ठीक है। तो हम fruit dry, okay, fresh fruit और ड्राई फ्रूट ये रहे आपके, ओके, और चौंतीस बटे क्या लिख देंगे आप, इसको कर दीजिए चौंतीस, ओके, चौंतीस ओके, आप इस प्रकार से करते हैं, सत्ता दूनी चौंतीस, ओके, और सत्रह पंजे पिचासी, ओके, तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं। तो पाँच यहाँ आ गया, तीन आ गया, यानी कि फ्रेश फ्रूट की संख्या कितनी है, पाँच है, और ड्राई फ्रूट की संख्या कितनी है, दो है, कितनी है, दो है। तो इस प्रकार से आप ये पता कर सकते हैं फ्रेश फ्रूट की जो संख्या है वो कितनी है, पाँच है, और ड्राई फ्रूट की संख्या कितनी है, दो है, ओके। अब आपको एक और चीज़ ध्यान में रखनी है, ओके, कि ये जो संख्या है, जो फ्रेश फ्रूट है वो कितने आपसे ताज़ा फ्रूट कितने बोले हैं, वो बोले हैं उसने अस्सी, कितने बोले हैं, अस्सी बोले हैं, कितने बोले भाई, फ्रेश फ्रूट की संख्या कितनी बोली, अस्सी बोले, यानी कि पाँच का अस्सी कितना है, पाँच का अस्सी है सोलह प्रतिशत, ओके, सोलह पंजे अस्सी तो होते हैं, सोलह पंजे अस्सी होते हैं, तो ये दो परसेंट ड्राई फ्रूट का भी क्या होगा, सूखे फल पूछे हैं, सूखे फल निकालना है, तो ये भी सोलह परसेंट होगा, यानी दो सोलह दूनी कितना होगा भाई, ओके, बत्तीस, तो बत्तीस के जी हो जाएगा नहीं जाएगा, कितना होगा, बत्तीस के जी, ऑप्शन कहाँ पर दिया, ऑप्शन बी दिया है, ओके। अगला क्वेश्चन दिया A plus B plus C plus D plus बराबर ट्वेल्व दिया है, तो A into B into C into का अधिकतम मान ज्ञात करना है, क्या करना, अधिकतम मान ज्ञात करना है, ओके। जब भी ऐसा दिया हो तो टोटल संख्या कितनी दी है, A plus B plus C दी है, और हमें इसके बराबर टोटल कितना दिया है, ये दिया है, तो काटेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा। और यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बस आपको यही करना है, A into B into C into D into, आपको इसके बराबर भी तीन रखना है, इसके बराबर भी तीन रखना है, इसके बराबर भी तीन रखना है और इसके बराबर भी तीन रखना है, और सबको इंटू कर देना है, ओके। तीन तिरका नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया एट्टी वन, आपका आंसर आ गया एट्टी वन। तो यहाँ पर इस प्रकार से करना, जो भी आपको संख्या दी है A plus B plus C उसको लिख लेना बटे में, और जो भी आपको बराबर में संख्या दी है वहाँ पर लिख लेना, और जो भी आता है उसको जो है इनके बराबर में लिख देना। बस आपका अधिकतम संख्या, अधिकतम मान जो है वो आ जाएगा। ओके, तो ये जो है आंसर हमारा 81 आ गया है। ऑप्शन कहाँ पर दिया, ऑप्शन दिया है सी में। तो फ्रेंड आशा करूंगा ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगी होगी। अगर अच्छी लगी वीडियो तो वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर नहीं किया है तो शेयर करेंगे। और अभी कुछ देर के बाद में सिक्स फोर्टी फाइव में फोर्टी फाइव पर आपको एक क्लास मिलेगी जो कि आपको बायोलॉजी की क्लास मिलेगी। बायोलॉजी की क्लास में हम जो है बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन करेंगे जो कि आपको हेल्पफुल रहेंगे। और एक khan sir की बुक होगी। किसकी बुक होगी? khan sir की बुक होगी। इसमें हम क्वेश्चन करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, channel सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. बस आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।